Kanpur से ब्रेकिंग खबर आ रही है, जहां तीन हत्याओं के आरोपी डॉक्टर की तलाश में पुलिस जुट गई है। आरोपी डॉक्टर सुशील कुमार के मोबाइल की आखिरी लोकेशन अटल घाट गंगा के किनारे मिली, जिसके बाद से पुलिस लगातार तलाश में जुटी हुई है। बताया जा रहा है कि गंगा में कूदने की आशंका के चलते मोटरबोट और जल पुलिस की मदद से चल रही है ये तलाश। डीसीपी वेस्ट और कई थानों की पुलिस फोर्स मौके पर यहां मौजूद है। कल्याणपुर के इंद्रानगर में कल पति ने अपनी पत्नी और दो बच्चों को मौत के घाट उतारा था, जिसके बाद से पुलिस लगातार इस अभियुक्त डॉक्टर की तलाश में जुटी हुई है।
देखिए, कल जो कल्याणपुर थाना अंतर्गत इंदिरा नगर डिविनिटी अपार्टमेंट में वो ट्रिपल मर्डर हुआ है, उसके उसका जो अभियुक्त है डॉक्टर सुशील, उनका कुछ ऐसा सूचना हमें मिला है कि उन उसी अटल घाट के परिसर में उनका करीब साढ़े पाँच बजे कुछ वो उनका सूचना मिला है और वैसे ही सरसैया घाट के यहाँ पे भी करीब सवा सात बजे मिला है। तो एक संदेह के संदेह निवृत्त करने के लिए हम लोगों ने जल पुलिस के सहायता सहयोग से आ, मैं अपने टीम के साथ एक बार पूरा अटल घाट से लेकर सरसैया घाट और और भी नीचे पुल तक हम एक बार देख के आए हैं कि कोई ऐसा तो नहीं है कि उन्होंने वहाँ से कूद गया हो। बाकी अभी फ़िलहाल जल पुलिस और भी वहाँ पे कर रहे हैं, मेरा टीम भी लगी हुई है और इसी के अलावा बाकी अन्य दो तीन तीन चार टीम हमने लगाया है रेलवे स्टेशन, बस स्टेशन और अन्य जगह जहाँ जहाँ इनके परिजन और इनके जो भी फ्रेंड्स या रिलेटिव्स जो भी होते हैं उनके यहाँ पे भी जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी इस पे हम कार्रवाई करेंगे और जो भी अगला कार्रवाई होगा आपको निर्देश मतलब अवगत कराएंगे।